नमस्कार, मैं डॉक्टर सोहनराज परमार, सहायक आचार्य हिंदी, राजकीय महाविद्यालय बाड़मेर। आज ऑनलाइन कक्षाओं के अंतर्गत हम देवनागरी लिपि का विकास और मानकीकरण के बारे में बात करेंगे। लिपि प्रत्येक भाषा की अपनी लिपि होती है, जिसमें उस भाषा को लिखा जाता है। लिखित ध्वनि संकेतों को लिपि कहते हैं। हिंदी जिस लिपि में लिखी जाती है, उसे नागरी या देवनागरी लिपि कहा जाता है। जैसे अंग्रेजी रोमन लिपि में, उर्दू फारसी लिपि में तथा पंजाबी गुरुमुखी लिपि में लिखी जाती है, वैसे ही हमारी भाषा हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। भारत की प्राचीन काल से दो लिपियाँ रही है, एक ब्राह्मी लिपि और दूसरी खरोष्ठी लिपि। इनमें से ब्राह्मी लिपि से ही देवनागरी लिपि का विकास हुआ है। देवनागरी लिपि का प्रयोग हिंदी, मराठी, नेपाली भाषाओं के लिखने में होता है। इसके अतिरिक्त संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश भाषाएँ भी देवनागरी लिपि में ही लिखी जाती है। देवनागरी लिपि का समुचित विकास आठवीं सदी में हुआ है। गुजरात के राष्ट्रकूट नरेशों की यही लिपि थी। ब्राह्मी लिपि के कई क्षेत्रीय रूप पाए जाते हैं और इन कई क्षेत्रीय रूपांतर जो ब्राह्मी लिपि के थे, इनमें से एक रूपांतर उत्तरी शाखा के रूप में था, जिसे नागरी कहते थे। इसी से देवनागरी लिपि का विकास हुआ है। कुछ लोगों का मत है, उनकी मान्यता है कि ये गुजरात के नागर ब्राह्मणों की लिपि थी तथा इसके अक्षर तांत्रिक चिन्ह देवनागर के अनुरूप चौकोर है, इसलिए इसे देवनागरी कहने लगे और माना जाता है कि नागर ब्राह्मणों की लिपि इससे देवनागरी का विकास हुआ और इस कारण इसे देवनागरी लिपि कहते हैं। लेकिन इस ये मत अत्यधिक पुष्ट नहीं।
ब्राह्मी लिपि की उत्तरी शाखा का, उत्तरी शाखा नागरी का प्रयोग जब देव भाषा संस्कृत के लिए होने लगा तो इस लिपि को देवनागरी लिपि कहा जाने लगा। अब देवनागरी लिपि के मानकीकरण के बारे में कहते हैं कि इसका मानक स्वरूप क्या है और हमें मानक स्वरूप के बारे में किन बातों का ध्यान रखना है। लिपि के विविध स्तरों पर पाई जाने वाली विषमता को दूर कर उसमें एक रूपता लाना ही मानकीकरण है। मानकीकरण क्या है? मानकीकरण से हमारा अभिप्राय ये है कि लिपि के विविध स्तरों पर विषमताएँ पाई जाती है, भिन्नताएँ और विविधताएँ पाई जाती है। इन विषमताओं, भिन्नताओं और विविधताओं को दूर कर उसमें एक स्वरूप लाना, एक रूपता लाना ही मानकीकरण है। सबसे पहले मानकीकरण के संबंध में जो विविधता और विषमता है, उसमें पहला बिंदु है द्विविध वर्णों में एक को मान्यता। एक ध्वनि को अंकित करने के लिए विविध लिपि चिन्हों में से एक को मान्यता दी जाती है। जैसे देवनागरी लिपि में अ, झ, ल, ध, भ और ण द्विविध प्रकार से लिखे जाते हैं, दो तरीके से लिखे जाते हैं और दो तरीकों में से यहाँ जो लिखे हुए हैं अ, झ, ल, ध, भ और ण, ये मान्य हैं। इस तरीके से लेखन में इनका प्रयोग करना चाहिए। कहने का आशय है कि एक ही वर्ण के जो दो रूप है और दो रूपों में से ये जो यहाँ लिखे हुए हैं, इन रूपों को ही लिखने में प्रयोग करना चाहिए। दूसरा है ध्वनियों के उच्चारण में एक रूपता। ध्वनियों के उच्चारण में भी एक रूपता लानी बहुत जरूरी है। क्षेत्रीय उच्चारण के कारण लोग अलग-अलग ढंग से एक ही ध्वनि का उच्चारण करते हैं। भाषा पर क्षेत्रीय प्रभाव निश्चित रूप से पड़ता है और लिपि पर भी क्षेत्रीय प्रभाव पड़ता है, क्योंकि जैसा उच्चारण करते हैं उसी अनुसार उसका है वो लेखन शुरू कर देते हैं। जैसे पैस, पैसा पैसा पैसा। ये उच्चारण अलग अलग क्षेत्रीय रूपों में इनका पैसा का इस तरीके से उच्चारण होता है। लेकिन जो पैसा पहला जो रूप है वही मानक उच्चारण है, शेष दो उच्चारण ठीक नहीं है, इसलिए ध्वनियों के उच्चारण में भी एक रूपता होना आवश्यक है। क्योंकि जब ध्वनियों के उच्चारण में एक रूपता होगी तो वापस उसे जब हम लिपिबद्ध करेंगे तो लिपिबद्ध में भी वही रूप हमको लिखना होगा। तीसरा है वर्तनी की एक रूपता। वर्तनी की एक रूपता भी भाषा की शुद्धता के लिए बहुत जरूरी है। देवनागरी लिपि में ई, ये तथा ये, ए के प्रयोग कहाँ करने चाहिए और कहाँ नहीं, इस संबंध में भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय की वर्तनी समिति ने कई महत्वपूर्ण निर्णय लेकर मानकीकरण की दिशा में उल्लेखनीय कार्य किया है। इसके अनुसार नंबर एक, संज्ञा शब्दों के अंत में ई का प्रयोग होना चाहिए, ई का नहीं। ई का नहीं, जैसे मिठाई, भलाई, बुराई, लड़ाई, पढ़ाई, खुदाई। हम यहाँ देख रहे हैं कि मिठाई, खुदाई, पढ़ाई जो संज्ञा शब्द है, इनके अंत में ई का प्रयोग ही सही है, ई का प्रयोग नहीं करना चाहिए। दूसरा है, जिन क्रियाओं के भूतकालिक एक भूतकालिक पुल्लिंग एक वचन रूप के अंत में या आता है, उसके बहुवचन रूप में ये और स्त्रीलिंग रूप में ये का प्रयोग उचित उचित है। जैसे आया तो उसका स्त्रीलिंग बहुवचन होगा आई और पुल्लिंग बहुवचन होगा आए। इसी तरह गया, गया का पुल्लिंग जो शब्द होगा, पुल्लिंग बहुवचन होगा वो होगा गए और पुल स्त्रीलिंग बहुवचन होगा वो होगा गई। कहने का आशय है, ऐसी भूतकालिक क्रियाएं पुल्लिंग एक वचन के रूप के अंत में यदि या आता है तो उसका बहुवचन जब रूप बनाएंगे तो पुल्लिंग में ये होगा और स्त्रीलिंग में यही होगा। जैसे आया का स्त्रीलिंग बहुवचन आई और पुल्लिंग बहुवचन आए।
तीसरा बिंदु है, जिन क्रियाओं के भूतकालिक पुल्लिंग एक वचन के अंत में आज आता है, क्या आता है? आ आता है, तो उनके बहुवचन रूपों में ए और स्त्रीलिंग रूपों में ई का प्रयोग उचित है। यहाँ ये स्पष्ट किया जा रहा है कि जिन क्रियाओं के भूतकालिक पुल्लिंग एक वचन के अंत में आ आता है, जैसे आया, तो उस जैसे आपका शब्द है, जिस प्रकार से यहाँ हम देख रहे हैं कि जिन क्रियाओं के भूतकालिक पुल्लिंग एक वचन के अंत में आ आता है, जैसे है हुआ, तो उसका स्त्रीलिंग बहुवचन होगा हुई और पुल्लिंग बहुवचन होगा हुए। यानी जिन क्रियाओं के अंत में आ आता है तो उसका जब बहुवचन रूप बनाएंगे तो पुल्लिंग में ए अंत में आएगा और स्त्रीलिंग में ई आएगा। इसके अलावा विधि क्रिया और अव्यय में ए का प्रयोग ही वांछित है। जो विधि क्रिया है और उसके अलावा अव्यय शब्द है, उनमें अंत में ए का प्रयोग ही उचित है, य का प्रयोग उचित नहीं है। जैसे चाहिए, दीजिए, लीजिए, कीजिए, पीजिए, इसलिए आदि। इन क्रिया में हम देख रहे हैं कि विधि क्रिया और अव्यय में उस शब्द के अंत में ए का प्रयोग उचित है, ए का प्रयोग ही सही है। आगे हैं, वर्णों के पंचम अक्षर के बाद यदि उसी वर्ग का कोई वर्ण हो तो वहां अनुस्वार का प्रयोग ही करना चाहिए। वर्णों के पंचम अक्षर के बाद यदि उसी वर्ग का कोई वर्ण हो तो वहां अनुस्वार का प्रयोग ही करना चाहिए। जैसे वंदना, नंदन, चंदन, अंत आदि। इसके अलावा अंग्रेजी के जिन शब्दों में ओ ध्वनि का प्रयोग होता है, अंग्रेजी के जिन शब्दों में ओ ध्वनि का प्रयोग होता है उनके लिए हिंदी की देवनागरी लिपि में अर्धचंद्र का प्रयोग करना चाहिए। जैसे कॉलेज, कॉलेज को हम अंग्रेजी के शब्दों में ओ आ रहा है, सी ओ, और उसको हम लिखते हैं तो कॉलेज का के ऊपर अर्धचंद्र का प्रयोग करते हैं। इसी तरह ऑफिस, डॉक्टर, तो यहाँ हम ये देख रहे हैं कि अंग्रेजी के जिन शब्दों में ओ ध्वनि का प्रयोग होता है उनके लिए हिंदी की देवनागरी लिपि में लिखते समय अर्धचंद्र का प्रयोग करना चाहिए। संस्कृत के जो शब्द विसर्ग युक्त है, यदि वे तत्सम रूप में हिंदी में लिखे गए हो तो वैसे के वैसे लिखे जाएँगे। कहने का आशय यह है कि यदि वे तत्सम रूप में हिंदी में लिखे गए हो तो विसर्ग सहित लिखे जाने चाहिए, किंतु तद्भव रूप में प्रयुक्त हो तो बिना विसर्ग के भी काम चल सकता है। कहने का आशय दो रूप है, एक तत्सम शब्द और एक तद्भव शब्द। तत्सम में विसर्ग सहित प्रयोग होता है और तद्भव में विसर्ग रहित प्रयोग होता है। कहने का आशय है कि दुख जब हम उसको विसर्ग युक्त लिखते हैं तो वह तत्सम रूप है, और दुख सीधा लिखते हैं जिसमें विसर्ग को हम हटा रहते हैं तो वह तद्भव रूप है। और ऐसा माना जाता है कि दोनों का प्रयोग ठीक है। इसी तरह हिंदी के संख्यावाचक शब्दों की वर्तनी का मानकीकरण भी हिंदी निदेशालय दिल्ली के प्रमुख विद्वानों के द्वारा किया गया है। इस तरह हिंदी का मानकीकरण रूप इस तरीके से हैं। धन्यवाद।